हेलो बच्चों, तो आज की जो क्लास है बेटा, इसमें आज हम करने वाले हैं case study based question from integrals. देखिए कैलकुलस एक पूरा पार्ट है, इस कैलकुलस के अंदर integrals भी आता है, उस कैलकुलस के अंदर डिफरेंशियल इक्वेशन भी आता है। अब most of the sample paper में हमें डिफरेंशियल, अ, इक्वेशंस की केस स्टडी मिली हुई है, तो अब लेकिन फॉर ग्रांटेड ये नहीं है कि भाई डिफरेंशियल में से ही केस स्टडी आएगी, इसलिए मैंने आपको फाइनेंशियल मैथमेटिक्स की केस स्टडीज़ भी करवा दी हैं, मैंने आपको एलपीपी की केस स्टडीज़ भी करवा दी हैं, और आज मैं करने वाला हूं यहाँ पर integrals की केस स्टडी। डिफरेंशियल इक्वेशन की केस स्टडी हम ऑलरेडी कर चुके हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो, अ, सीरीज़ है उसके अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं, एक्चुअली जो डिफरेंशियल इक्वेशन के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे एक तरह के अपने आप में केस स्टडी हैं, तो उसके लिए आपको अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली सीरीज़ देख लेते हैं तो वो आपकी केस स्टडी की भी प्रिपरेशन हो रही है और डिफरेंशियल इक्वेशन के क्वेश्चन की भी प्रिपरेशन हो रही है। तो आज हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं जो integrals में किस तरह से केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं, मार्जिनल कॉस्ट, प्रोड्यूसर सरप्लस, इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं इनको केस स्टडी बेस्ड में कैसे कन्वर्ट करके आप कर सकते हो, इसके बारे में आज हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए बच्चे, जो पहला जो क्वेश्चन हम यहाँ पर ले रहे हैं इसमें कहता है कि Bob is taking a learning test in which the time he takes to memorize item from a given list is recorded, let MT be the number of item. अक्सर आप लोगों ने भी मोबाइल वगैरह में या कंप्यूटर वगैरह में इस तरह के गेम खेले होंगे, मेमोराइज करने वाले कि भाई क्लिक क्लिक करके मेमोराइज करना है, पेयर बनाने हैं, इस तरह के गेम्स आपने जरूर खेले होंगे। तो यहाँ पर क्या है, MT be the number of item he can memorize in T minute. तो वो कह रहा है कि भाई एम टी जो है वो आपके पास नंबर ऑफ आइटम है जो टी मिनट के अंदर वो, अ, याद रख लेता है, ठीक है। उसको फंक्शन को हमने रिप्रेजेंट करना है एम टी से। The his learning rate is found to be this. उसका लर्निंग रेट ये फाउंड किया गया कि भाई ये लर्निंग रेट है इसका। तो आपको पूछा गया कि how many item can Bob memorize during the first ten minute. पहले दस मिनट के अंदर मो-, जो बॉब है वो कितने मेमोराइज कर लेता है आइटम, ये आपको बताना है। And how many additional item can he memorize during the next ten minute. जो अगले दस मिनट है, यानी पहले दस मिनट हो गए, अगले दस मिनट यानी दस से लेकर बीस मिनट तक वो कितना मेमोराइज कर पाता है ये बताना है। अब मेमोराइज ये बताने के लिए तो पहले हमें यहाँ पर जो फंक्शन है, जो मेमोराइज फंक्शन है वो निकालना पड़ेगा ना। यहाँ पर, यहाँ पर आपको इंटीग्रल दिया हुआ, <clears throat> डेरिवेटिव दिया हुआ है, यहाँ पर आपको ये डेरिवेटिव दिया हुआ है, तो ये एक तरह से आपको जैसे हम मार्जिनल कॉस्ट और मार्जिनल रेवेन्यू वाले क्वेश्चन करते हैं ना, तो ये आपको मार्जिनल फंक्शन दे रखा है, आपको एक्चुअल फंक्शन निकालना है। अब वो एक्चुअल फंक्शन कैसे निकालते हैं, मार्जिनल फंक्शन को हम इंटीग्रेट कर देते हैं, तो आपको यहाँ पर भी इंटीग्रेट करना है। यहाँ पर ये डेरिवेटिव है, इस डेरिवेटिव को हटाने के लिए क्या करता, करा जाता है, डेरिवेटिव का उल्टा होता है integration, तो यहाँ पर आपको इंटीग्रेट करना है। तो जो मार्जिनल फंक्शन निकालोगे, इसका जो एक्चुअल फंक्शन निकालोगे, एम टी से हम इसको अगर डिनोट करते हैं, हमें जो दिया हुआ है उसने, उसने दिया हुआ है कि भाई M dash T एम डैश टी आपको दिया हुआ है कितना, zero point four T, zero point four T minus zero point zero zero five T square, zero point zero zero five T square. ये फंक्शन आपको दिया हुआ है, मतलब डेरिवेटिव दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एम टी फंक्शन निकालना है, memorise the term in T minutes. तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसका integration कर देना है विद रिस्पेक्ट टू टी, क्योंकि यहाँ पर टी है वेरिएबल, तो with respect to T integrate कर दो। फंक्शन आपको दे ही रखा है zero point four T minus zero point zero zero five T square. इसको इंटीग्रेट किया आपने, इंटीग्रेट करेंगे तो आ जाएगा zero point four T square minus zero point zero zero five T cube by three plus में सी। अभी जो सी है, सी की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। अब सी की वैल्यू फाइंड करने के लिए वही टाइम को आप जीरो लो, क्योंकि यहाँ इसने ऐसा कुछ तो हमें दिया नहीं है अभी। अगर हम टाइम को जीरो लेते हैं मतलब उसने स्टार्ट ही किया है। अब ऐसा तो नहीं है ना स्टार्ट करते उसने मेमोराइज भी कर लिया, तो इसका मतलब होगा कि जो एम टी है वो जीरो हो जाएगा। अगर टी जीरो है तो एम टी भी जीरो हो गया, तो ये भी जीरो आ गया, ठीक है। और यहाँ पर टी स्क्वायर करोगे ये भी जीरो, यहाँ पर भी जीरो, प्लस में सी, यानी सी की वैल्यू भी आ गई जीरो। तो आपके पास जो फंक्शन बन गया ये आ गया zero point four T square by two minus zero point zero zero five T cube by three. इसको आप काट के लिख सकते हो, यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो टू लिख दो खाली, जीरो पॉइंट टू, ठीक है। तो ये आपके पास फंक्शन बन गया एम टी फंक्शन, यानी वो इतने वर्ड्स मेमोराइज कर पाता है इन टी टाइम्स। अब उसके बाद आगे आपसे पूछा गया था, फर्स्ट पार्ट में पूछा गया था कि how many items can Bob memorise during the first ten items, first ten minute. जो पहले दस मिनट है उसमें वो कितना मेमोराइज कर पाता है, यानी यहाँ पर आपको एम टेन पुट करना है। तो एम टेन पुट करना है तो जीरो पॉइंट टू इंटू में टेन का square minus zero point zero zero five ten का क्यूब डिवाइडेड बाय थ्री। तो यहाँ पर टेन का स्क्वायर करोगे आ जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड को जीरो पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करोगे आ जाएगा ट्वेंटी, माइनस यहाँ पर आ जाएंगे तीन जीरो आएंगे, तीन जीरो इससे ख़त्म हो जाएंगे, आ जाएगा फाइव अपॉन थ्री। तो ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी माइनस फाइव यानी फिफ्टी फाइव अपॉन थ्री। तो इतने वर्ड्स वो मेमोराइज कर पाता है फिफ्टी फाइव अपॉन में थ्री, ठीक है। अब इसको आप मिक्स फ्रैक्शन में लिख लो या डेसिमल में लिख दो, तो एटीन एंड एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, तो एटीन पॉइंट थ्री थ्री आइटम, इतने आइटम वो मेम-, मेमोराइज कर पाता है एवरेज।
सेकंड में कह रहा है कि भाई वो 10 से लेकर अगले 10 मिनट तक, यानी 10 मिनट तो ये हो चुके हैं, अगले 10 मिनट में वो कितने मेमोराइज कर लेगा। तो उसके लिए क्या करना है, आपको एम ट्वेंटी निकाल लेना है और उस एम ट्वेंटी में से एम टेन को कर देना है माइनस, जो उसने पहले 10 मिनट में याद करे थे वो माइनस कर देना, जो अगले 10 मिनट के हैं वो निकल जाएंगे। तो एम ट्वेंटी निकालने के लिए आपको यहाँ ट्वेंटी पुट करना है, एम टेन की वैल्यू तो निकली हुई है, ठीक है। अब यहाँ पर आप पुट कर देंगे जीरो पॉइंट टू और यहाँ ट्वेंटी का square minus zero point zero zero five twenty का क्यूब अपॉन में थ्री। जब आप यहाँ माइनस लिखेंगे तो ये मत लिखना, ये वाली वैल्यू लिखना, क्योंकि वो तो अप्रॉक्स वैल्यू है। अब इसको आप सॉल्व करोगे तो ट्वेंटी का स्क्वायर आ जाएगा फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड को टू से मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा एट्टी, माइनस यहाँ पर भी आएगा तीन जीरो आएंगे, वो तीन जीरो तो डेसिमल से ख़त्म, यहाँ बचेगा एट, एट फाइव जा फोर्टी, फोर्टी अपॉन थ्री और माइनस फिफ्टी फाइव अपॉन में थ्री। तो फोर्टी और फिफ्टी फाइव इन दोनों को आप प्लस करोगे बन जाएगा आपके पास नाइन्टी फाइव, यानी eighty minus eighty minus ninety five upon three. इसका एलसीएम लेंगे आ जाएगा two forty minus ninety five upon three, इसको आप माइनस कर दो, ten minus five five, thirteen minus nine four, और यहाँ पर आ गया आपके पास वन, तो ये आ जाएगा आपके पास वन फोर्टी फाइव अपॉन में थ्री। तो बच्चों नेक्स्ट जो केस स्टडी आपके पास है उसमें क्या कहता है, यहाँ कहता है according to a data presented by Indian Publishing Federation Association at New Delhi book fair, book sale around the world are in general decline. ये बड़ी चिंता की बात है कि जो बुक सेल हो रही है ना, अब आजकल ज़्यादा बच्चे पीडीएफ के ऊपर भरोसा करते हैं कि पीडीएफ मिल जाए, पीडीएफ मिल जाए, फिजिकल मटेरियल बहुत कम बाय करते हैं। तो अब ये जो उसकी वजह से क्या हो रहा है, जो बुक्स की जो सेल है ना वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। Clearly despite the best effort of the publishing industry to innovate and advance into the digital age, something else is being lost. Could it be something as straightforward as a lo-, uh, lack of focus on the fostering literacy and love of books and the reading, or are there larger social and the economic changes afoot? One thing is for certain, without a stronger dedication to book and the reading, society will be all the poorer for it in the long run. तो बड़ी अच्छी बात यहाँ पर है और बड़ी सही बात यहाँ पर है इस केस स्टडी के अंदर, ठीक है। आप लोग यूथ हैं, इस चीज़ को समझ सकते हैं, तो बुक रीडिंग के ऊपर थोड़ा फोकस कीजिए ज़्यादा। अब कहता है the monthly sale at an book store are currently dollar ten thousand but are expected to be decline at the rate of this. अब यहाँ पर जो बुक सेल है ना वो कह रहा है कि भाई बुक सेल जो है वो टेन थाउजेंड है, लेकिन बुक सेल धीरे धीरे ना एक्सपेक्टेड है कि वो कम होती जा रही है, और वो कम होते जाने पर क्या हो रहा है, उसके जो फंक्शन आपके पास ये दे रखा है S dash T equals to में minus ten T raise to power two upon में फाइव डॉलर्स पर मंथ, ठीक है। अब ये कहता है कि T months from now the store is profitable as long as the sales level is above dollar eight thousand per month. जो सेल्स है ना, अगर वो एट थाउजेंड डॉलर से ऊपर रहती है तो शॉप जो है प्रॉफिटेबल उसमें चलेगी। तो ये कहता है find a formula for the expected sale in the T month. तो यहाँ पर आपको एक्सपेक्टेड सेल्स बतानी है टी मंथ में, यानी एस टी आपको फंक्शन फाइंड करना है। एस डैश टी दिया हुआ है, जैसे पिछला क्वेश्चन करा था हमने, सेम उसी तरीके से हम यहाँ पर प्रोसीड करेंगे। आपको एस टी निकालने के लिए करना क्या है, एस टी निकालने के लिए integration कर देना एस डैश टी का। अब इसका integration करेंगे तो minus ten T raise to power two upon five D T, इसको आपको इंटीग्रेट करना है। अब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आ जाएगा माइनस टेन टी की पावर एक इंक्रीज करेंगे तो फाइव प्लस में टू सेवन अपॉन फाइव आ गया। यहाँ लिख देते हैं हम फाइव अपॉन सेवन, ये आप सबको पता ही है, प्लस में यहाँ पर आ गया सी। तो यहाँ पर आ गया फिफ्टी माइनस फिफ्टी अपॉन में seven T raise to power seven upon five plus C. अब यहाँ सी की वैल्यू निकालने के लिए उसने हमें बताया था कि यहाँ से जो पिछली जो स्लाइड थी एक बार आप रिवाइंड करके देख लेना, तो उससे पिछली स्लाइड थी उसमें बताया था कि उसने जो करंटली जो सेल है वो अभी टेन थाउजेंड है। करंटली सेल कितनी है अभी टेन थाउजेंड है, यानी अगर हम टी जीरो ले रहे हैं, अभी करंट की बात कर रहे हैं, टी अगर जीरो ले रहे हैं तो आपके पास जो सेल हो रही है वो कितनी हो रही है, सेल हो रही है आपकी टेन थाउजेंड। ठीक है, तो यहाँ पर इसकी जगह आप पुट करेंगे टेन थाउजेंड, यहाँ पर आ गया माइनस फिफ्टी अपॉन में सेवन, ये जीरो बन जाएगा, प्लस में सी, तो सी की वैल्यू आ गई आपके पास टेन थाउजेंड। तो जो सेल फंक्शन है आपका वो क्या बन गया, सेल फंक्शन बन गया हमारा माइनस फिफ्टी अपॉन में seven T raise to power seven upon five और प्लस में टेन थाउजेंड। अब ये आगे कहता है कि भाई what sales figure should be expected two years from now, अब से दो साल बाद जो एक्सपेक्टेड सेल है वो कितनी होगी, यानी टाइम लेना दो साल। अब ये जो फंक्शन दे रखा है ना, ये आपको साल के लिए नहीं दे रखा है, ये फंक्शन आपको दे रखा था पर मंथ के हिसाब से, ठीक है, डॉलर्स पर मंथ, ये पर मंथ के हिसाब से दिया हुआ है। तो दो साल के बारे में पूछ रहा है, मतलब चौबीस महीने हो गए, तो आपको चौबीस महीने के हिसाब से बताना है, यानी if T equals to twenty four, तो यहाँ पर आप पुट करोगे S twenty four minus fifty upon में सेवन, ट्वेंटी फोर की power seven upon five plus ten thousand. अब ये ट्वेंटी फोर की पावर सेवन अपॉन फाइव की वैल्यू अगर आपको दे रखी हो तो, तो आप इसको वैल्यू को यूज़ कर लेना, नहीं दे रखी है तो आप ऐसे के ऐसे ही छोड़ देना, इसको निकालने निकालने की टेंशन में मत पड़ना। इसकी वैल्यू मिलेगी तो सॉल्व कर दो, नहीं मिलेगी तो ऐसे ही रहने दो, ठीक है। अब थर्ड पार्ट में इसका क्या करना है हमें, थर्ड पार्ट में कहता है कि for how many months will the store remain profitable, कितने महीने के लिए जो स्टोर है वो प्रॉफिटेबल रहेगा। प्रॉफिटेबल कब रहता है, जब उसकी सेल आठ हज़ार डॉलर से ऊपर रहती है। तो यहाँ पर हमारे पास जो फंक्शन है, ये फंक्शन हमारे पास जो सेल फंक्शन है ये प्रॉफिट में तब रहेगा जब इसकी जो वैल्यू है वो एट थाउजेंड से ऊपर रहेगी। अब यहाँ पर सेल फंक्शन की जगह ये पुट करो, और यहाँ से आप टी की वैल्यू फाइंड करो, प्लस में plus ten thousand greater than equals to eight thousand. ठीक है, अब यहाँ से आप इसको लेके इधर जाओगे तो टी वाले टी की वैल्यू निकालनी है हमें, इसको पहले उधर लेके जाओ तो ये आ जाएगा माइनस टू थाउजेंड। अब दोनों तरफ से अगर आप माइनस कैंसिल करते हो, क्योंकि ये इनइक्वलिटी है, माइनस कैंसिल करने पर क्या होगा, साइन चेंज हो जाएगा, ये बन जाएगा आपके पास ये। अब यहाँ से फिफ्टी अपॉन सेवन को हटाएंगे, उधर लेके जाएंगे तो टी की पावर सेवन अपॉन फाइव आ जाएगी आपके पास, सेवन इंटू में टू थाउजेंड डिवाइडेड बाय फिफ्टी, तो ये आ जाएगा आपके पास टू एटी। और टी की पावर सेवन बाय फाइव को जब आप उस साइड शिफ्ट करोगे तो पावर आपका रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो ये बन जाएगा t is less than equals to two eighty raise to power two eighty raise to power five upon seven. अब जैसे आपको यहाँ पर वैल्यू मिलेगी ऐसे आपको यहाँ पर भी वैल्यू मिलेगी, उसी से पता चलेगा कि ये प्रॉफिट फंक्शन आपका किस कब तक के लिए अप्लाई होगा, मतलब आपको जो प्रॉफिट है कितने टाइम तक रह सकता है। तो वो वैल्यू आपको मिलेगी, वो वहाँ पुट कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट केस स्टडी पे चलते हैं। नेक्स्ट केस स्टडी है हमारे पास, अक्सर आप लोगों ने इसके शूज़ पहने होंगे जी, ठीक है। बाटा बहुत पुरानी कंपनी है इंडिया की। तो बाटा कंपनी कह रही है कि भाई, आ, बाटा इंडिया, उसके बारे में पहले थोड़ा सा बता रहा है कि largest retailer in the leading manufacturer of the footwear India and is a part of the Bata shoe organisation incorporated as a Bata shoe company. वो सब कुछ उसके बारे में बता रहा है, बाटा ने कब स्टार्ट किया था, कब, आ, कैसे कैसे उसकी ग्रोथ हुई। अब कह रहा है the manager of Bata showroom at the Jaipur determined that the price P in term of dollar दिया हुआ है यहाँ भी, हालांकि बाटा इंडियन कंपनी है लेकिन प्राइस आपको डॉलर में दे दिया है। For each pair of a popular brand of sports sneakers is changing at the rate of this. अब यहाँ जो पॉपुलर ब्रांड है उसका स्नीकर का, उसकी जो डिमांड है, उसकी जो प्राइस है वो इस तरह से चेंज हो रही है। तो when X pairs are demanded by consumers, अगर यहाँ पर कंज्यूमर एक्स पेयर की डिमांड करता है तो when the price is seventy five dollar per pair, four hundred pair X equals to four are demanded by the consumer. तो यहाँ पर अब आपसे कह रहा है कि when X, uh, X hundred pairs, X hundred pairs are demanded by the consumer, तो वो उसके लिए आपके पास फंक्शन ये है। When the price is 75 per pair, 400 pair, 400 pair का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर क्या डिनोट कर रहा है, एक्स को डिनोट कर रहा है 100 पेयर से। तो जब आप यहाँ पर 400 पेयर बोल रहे हो तो दैट मीन्स एक्स की वैल्यू आपको यहाँ पर 4 लेनी है। तो ये कह रहा है कि एक्स की वैल्यू 4 है तो जो प्राइस है वो 75 है, ये कह रहा है, ठीक है, एक पेयर का। अब कह रहा है find the demand, uh, the price function. अब डिमांड फंक्शन निकालने के लिए आपको पहले यहाँ पर वही काम करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ देखो पी डैश दिया हुआ है, आपको पी एक्स निकालना है। तो पी एक्स निकालना है तो मैं स्लाइड को थोड़ा सा ऊपर करूँगा स्पेस के लिए मेरे पास यहाँ पर, चलो नीचे उसमें देख लेंगे बुक में।
तो यहाँ पर आपको डिमांड फंक्शन बनाना है, तो उसके लिए सेम हम वही काम करेंगे, जो पी एक्स है हमारे पास, पी डैश एक्स का integration कर देंगे, वो आ जाएगा आपके पास पी एक्स। तो इसका फंक्शन हमारे पास क्या था, ये फंक्शन था हमारे पास minus three hundred x minus three hundred x upon x square plus nine raise to power three by two. अब आपको इसको इंटीग्रेट करना है। अब इसको इंटीग्रेट करने का तरीका यहाँ पर क्या रहेगा, तो यहाँ पर आप देखो सब्सटीट्यूशन मेथड आपको लगाना पड़ेगा क्योंकि ऊपर x है, नीचे एक्स स्क्वायर प्लस नाइन है। तो ये जो एक्स स्क्वायर प्लस नाइन है आप इसको t पुट कर लो, मेथड वही रहेंगे, मेथड वही रहेंगे, ठीक है, सब्सटीट्यूशन है, पार्शल है, जो भी आएगा जैसा भी आएगा, इसलिए integration आना चाहिए भाई। तो यहाँ पर two x d x equals to d t, तो डी एक्स डी एक्स की जो वैल्यू है वो बन गई आपकी डी टी बाई टू। तो ये जो x है और ये डी एक्स है इसको हटा देंगे, इसकी जगह डी टी बाई टू आ जाएगा। थ्री हंड्रेड को हम बाहर ले लेते हैं, माइनस थ्री हंड्रेड, और ये जो टू आ रहा है ना इसको भी हम बाहर ले लेते हैं, तो हमारे पास फंक्शन बन गया डी टी अपॉन में टी की पावर थ्री बाई टू। यहाँ से इसको हमने कैंसिल करा, माइनस वन फिफ्टी। अब इसकी पावर को आप ऊपर ले जाओ, टी की power minus three by two d t, इसको इंटीग्रेट करो। अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए पावर इसमें वन प्लस करनी पड़ेगी, तो टी की पावर हम वन प्लस करेंगे तो माइनस वन बाई टू आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा आपके पास minus two by one plus में सी। ये माइनस और ये माइनस मिलकर हो जाएगा प्लस थ्री हंड्रेड और ये टी आ जाएगा डिनोमिनेटर में, यानी रूट टी बन जाएगा प्लस में सी। ये बन गया आपके पास डिमांड फंक्शन, ठीक है जी। डिमांड फंक्शन बन गया हमारे पास थ्री हंड्रेड अपॉन में रूट टी। टी की जगह वापस हम ये पुट कर देंगे एक्स स्क्वायर प्लस में नाइन, तो हमारे पास फंक्शन बन जाएगा थ्री हंड्रेड अपॉन में root x square plus nine. अब यहाँ से आपको सी की वैल्यू निकालनी है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्या दे रखा था उसने कि अगर आपके पास अगर आपके पास प्राइस जो है वो सेवेंटी फाइव है, प्राइस सेवेंटी फाइव वो स्टार्टिंग में दे रखा था पिछली स्लाइड में, प्राइस अगर सेवेंटी फाइव है तो एक्स की वैल्यू फोर होगी। तो यानी यहाँ पर अगर आप एक्स की जगह रखते हो फोर, तो जो प्राइस है आपका वो बन जाएगा सेवेंटी फाइव। तो यहाँ पर अगर हम पुट करेंगे प्राइस की जगह सेवेंटी फाइव, प्राइस आ गया हमारे पास सेवेंटी फाइव और एक्स की जगह आ जाएगा फोर। तो यहाँ पर आपके पास है नीचे फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर हो जाएगा sixteen, sixteen plus nine twenty five, और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट हो जाएगा फाइव। फाइव से आप इसको कैंसिल कर दोगे, ये आ जाएगा सिक्सटी, तो सी की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह। ठीक, अब सी की वैल्यू आप यहाँ पर पुट कर दो तो आपके पास जो पी एक्स फंक्शन है वो बन गया थ्री हंड्रेड अपॉन में X square plus nine plus fifteen, तो पी एक्स आ गया। अब उसके बाद आगे क्या कहता है आपसे, तो यहाँ सेकंड पार्ट में कहता है कि what price will 500 pair of sneaker be demanded. तो एक्स की जगह हमें रखना है 500, 9 9 9 9। एक्स की जगह 500 नहीं रखना, एक्स की जगह 5 रखना है, क्योंकि एक्स वहाँ पर क्या रिप्रेजेंट कर रहा था, एक्स 100 को रिप्रेजेंट कर रहा था, यानी एक्स 100 कैसे हम लिख रहे थे, पीछे हमने दिखा था ना वहाँ पर कैसे लिखा था, एक्स 100, यानी जो एक्स लिखा जा रहा है ये ऑलरेडी 100 है, तो 500 को ऐसे लिखेंगे 500, 100 को मैंने ऐसे लिख दिया, यानी एक्स को आपको रखना है 5। If x equals to 5 तो उस केस में आपको पी एक्स फाइंड करना है। तो यहाँ पर आप पुट कर दो P five equals to three hundred upon में एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर मतलब 5 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर आ जाएगा 25, 25 प्लस में 9, तो 25 प्लस में 9 हो जाएगा 34। 34 का अगर आप स्क्वायर रूट निकालोगे तो <clears throat> 34 का स्क्वायर रूट आपको नहीं निकाल रखा, सीधा सीधा आंसर लिख रखा है, तो हम निकाल सकते हैं। हमारे पास, हमारे पास एक शॉर्टकट ट्रिक है। 34 को हम लिख लेते हैं 36 माइनस टू अपॉन में 2 इंटू में 6, यहाँ पर आएगा 6, 36 नहीं आएगा, ठीक है, ये कैंसिल हो जाएगा। 6 माइनस वन बाई सिक्स, वन बाई सिक्स का मतलब हो जाएगा कितना, सिक्स वन जा सिक्स, जीरो लगाकर सिक्स वन जा सिक्स, फोर बचेगा और सिक्स ऑलमोस्ट सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, इसमें से माइनस करोगे तो ये आ जाएगा 5.83, तो 5.83 प्लस 15। अब इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो लगभग लगभग आपकी जो वैल्यू है 66.45 के बराबर आ जाएगी। ठीक है, वैल्यू में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है क्योंकि हमने अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकाली है, तो ये आ गया। लेकिन अभी ये सेकंड पार्ट ना खत्म नहीं हुआ, आगे कह रहा है कि at what price will no sneaker be demanded. अगर स्नीकर की डिमांड ही नहीं है तो प्राइस हमें कितना पड़ रहा है, स्नीकर की डिमांड ही नहीं है तो प्राइस कितना पड़ रहा है, यानी एक्स की वैल्यू अगर हम जीरो लेते हैं, एक्स की वैल्यू अगर हम जीरो लेते हैं तो पी एक्स हमारा कितना निकलेगा। तो यहाँ पर एक्स को जीरो पुट करोगे आप तो ये आ जाएगा 300 अपॉन में नाइन, रूट नाइन, नाइन का स्क्वायर रूट होता है 3, तो 300 अपॉन में 3 प्लस 15, तो ये 100 आ गया और ये आ गया आपके पास 115। यानी अगर डिमांड नहीं है तो भी हमें स्नीकर का प्राइस जो है वो इतना पड़ रहा है। उसके बाद क्या कहता है आपके पास थर्ड पार्ट में, how many pairs will be demanded at a price of 90 पर पेयर। जो 90 पर पेयर की अगर वहाँ पर प्राइस है तो आपको कितनी डिमांड, अ, आपको मिल रही है, यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो अब इस केस में क्या करना है, थर्ड पार्ट में यहाँ पर आपको पी एक्स दिया हुआ है 90, तो जो हमारे पास फंक्शन बना था, फंक्शन ये था हमारे पास, पी एक्स की जगह 90 पुट करो, यहाँ से एक्स निकालना है आपको, तो 90 इक्वल्स टू में 300 अपॉन में x square plus nine plus fifteen. इस 15 को पहले इधर लाएंगे, 15 को इधर लाके माइनस करते हैं 90 में से तो रह जाएगा 75, और ये इंटू में आ जाएगा इधर एक्स स्क्वायर प्लस नाइन।
equals to three hundred. ठीक है, पहले 15 इधर आया, 15 आने के बाद अगले स्टेप में इसको मल्टीप्लाई कर दिया और 75 को आप नीचे ले जाओ इधर, तो 75 से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये चला जाएगा कितना, 4 पे चला जाएगा। अब यहाँ पर स्क्वायर x की वैल्यू निकालने के लिए रूट को हटाना है, रूट को हटाने के लिए स्क्वायरिंग कर देते हैं, तो स्क्वायरिंग करने पर आ जाएगा x square plus nine equals to sixteen, ये इधर जाएगा एक्स स्क्वायर आ जाएगा आपके पास सेवन और एक्स की वैल्यू आ जाएगी रूट सेवन। रूट सेवन का मतलब टू पॉइंट समथिंग आ जाएगा, तो ये आ रहा है two point six five, two point six five. अब लेकिन इसको जब आप हंड्रेड में कन्वर्ट करोगे तो डेसिमल दो प्लेस वो भी खत्म हो जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका टू सिक्सटी फाइव पेयर। तो आंसर आएगा टू सिक्सटी फाइव पेयर अप्रोक्स, पूरा नहीं है ये भी, क्योंकि यहाँ पर ये जो वैल्यू निकलेगी ये अप्रोक्स वैल्यू निकलेगी, तो लगभग लगभग टू सिक्सटी फाइव पेयर आपको चाहिए अगर आपके पास जो प्राइस है वो एक स्नीकर, एक पेयर ऑफ स्नीकर की आप रखते हो नाइन्टी। ठीक है जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, तो बच्चों नेक्स्ट जो केस स्टडी हमारे पास है इस पे कहता है कि blue pottery is widely recognise as a traditional craft of Jaipur of the Central Asian origin. The name blue pottery comes from the eye-catching cobalt blue dye used to color the pottery. It is one of the, uh, one of the many Eurasian types of blue and the white pottery and related in the shape and decoration to the Islamic pottery and the more, uh, distantly Chinese pottery. तो ये सब कुछ उसके पॉटरी आर्टिकल्स के बारे में, ज़्यादा मुझे कुछ पता नहीं है इसके बारे में, तो ये सब चीज़ें उसके बारे में आपको दी हुई है, आपको पता हो तो इसको आप समझ लेना। क्वेश्चन से हमारा इसका देखो कोई मतलब होता नहीं केस स्टडी में, बस एक आपकी भूमिका तैयार करता है ये। तो अब यहाँ पर उसके बाद कहता है कि suppose it has been determined that the marginal revenue associated with the production of X unit of a piece of blue pottery is this. ठीक है, मार्जिनल कॉस्ट आपको, मार्जिनल रेवेन्यू आपको दे रखा है, तो मार्जिनल रेवेन्यू ना लिख के, वर्ड को मार्जिनल रेवेन्यू ना लिख के आर डैश एक्स लिखा हुआ है, बात वही होती है। ठीक है, बात वही होती है। तो मार्जिनल रेवेन्यू आपको दिया हुआ है कितना यहाँ पर एक्स यूनिट के लिए, एक्स यूनिट उसने दे ही रखा है हमें। तो हमें यहाँ पर क्या, सबसे पहले तो क्या करना है, what is the revenue function. पहले तो रेवेन्यू फंक्शन बनाना है। तो रेवेन्यू फंक्शन जैसे हम पीछे करते आए हैं वैसे ही करना है आपको। जो आपको यहाँ पर आर डैश एक्स दिया हुआ है उसको इंटीग्रेट कर दो तो आपके पास बन जाएगा रेवेन्यू फंक्शन। अब जो फंक्शन है वो क्या है हमारे पास, two forty minus four x, खाली फोर एक्स ही है ना जी, two forty minus four x, two forty minus four x, इसको करना है आपको इंटीग्रेट। ठीक है, यहाँ भी आपको कॉस्ट जो रेवेन्यू दे रखा है वो डॉलर में दे रखा है। लगा मुझे कंप्लेंट करनी पड़ेगी बुक वालों से, भाई इंडियन बुक है, डॉलर क्यों यूज़ कर रहे हो, रुपीज़ यूज़ करो ना, रुपीज़ यूज़ करो, डॉलर मत करो भाई। तो यहाँ पर आ गया two forty x minus four x square by two plus में सी।
टू से ये कैंसिल करेंगे, आपके पास ये आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये आ गया रेवेन्यू फंक्शन, लेकिन सी की वैल्यू निकालनी है तो उसके लिए उसने कहा है कि you may assume R naught R zero equals to zero, मतलब आप कुछ बेच ही नहीं रहे हो तो कुछ मिलेगा ही नहीं। ये तो वैसे ही है कि आप कुछ बेच ही नहीं रहोगे तो मिलेगा क्या। तो यहाँ पर आपको एक्स की जगह अगर जीरो लेना है तो रेवेन्यू भी आपका जीरो हो गया। तो यहाँ पर हमने पुट किया इधर जीरो, इधर आ गया ये x के साथ जीरो है तो यहाँ भी जीरो हो जाएगा, इस सब मतलब जीरो हो गया प्लस में c, तो c की वैल्यू आपको जीरो ही मिलेगी। तो रेवेन्यू फंक्शन हमारा बन गया two forty x minus two x square plus में c, ये आ गया रेवेन्यू फंक्शन। अब आगे कहता है कि what price will be paid for each unit when the level of production is five unit, यानी जो लेवल ऑफ प्रोडक्शन है हमारा पाँच यूनिट है तो उससे हमें कितना रेवेन्यू मिलेगा। तो यानी x की जगह आप पुट कर दो फाइव, टू फोर्टी इंटू फाइव, यहाँ तो c तो जीरो था तो जीरो रखेंगे, और यहाँ पर आ गया आपके पास फाइव। तो यहाँ से मल्टीप्लाई करो, यहाँ से आएगा ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा रेवेन्यू ग्यारह सौ पचास रुपये, one thousand one hundred fifty rupees, ठीक है, रुपीज़ नहीं डॉलर डॉलर डॉलर। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ और पूछी गई थी हमसे, ये तो निकल गया हमारे पास टोटल रेवेन्यू, ठीक है। हमसे पूछा गया था यहाँ पर per unit, what price will be paid for each unit. तो हमारे पास कितनी है यूनिट, हमारे पास कितनी है पाँच, तो प्राइस ऑफ ईच यूनिट कितना बन जाएगा, फाइव से इसको डिवाइड कर दो, प्राइस ऑफ ईच यूनिट ये आ जाएगा आपके पास one one five zero divided by five, तो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यानी टू थर्टी डॉलर्स, ठीक है, टू थर्टी डॉलर्स का हमें मिलेगा एक पोट्री आर्टिकल। बहुत महंगा है भाई, बहुत महंगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट जो आपके पास केस स्टडी है वहाँ पर हम थोड़ा सा चाय पियेंगे, रिलैक्स करेंगे। लास्ट क्वेश्चन है केस स्टडी का, उसके बाद गर्मा गर्म एक चाय पीनी है भाई। तो अब यहाँ पर क्या कहता है कि वाइट टी इज़ नोन, नई वाली टी आ गई है तो कोई, white tea is known to be one of the most delicate tea varieties because it is so minimally processed. White tea is harvested before the tea plant leaves open fully when the young buds are still covered by the fine white hairs and the name white tea. उसके बारे में आपको दिया हुआ है कि white tea तो आज तक हमने पी नहीं है भाई, कहाँ मिलती है, किसी को किसी के स्टेट में मिलती हो तो बताना मुझे, ठीक है। अगली बार छुट्टियों में वहीं प्लान करूँगा मैं वाइट टी पीने के लिए। दिल्ली में कहीं मिलती है तो बता देना कहाँ से खरीदी जाए। तो कहता है Rajesh is having a white tea stores on the Delhi airport. Delhi airport दे दिया इसने, दिल्ली एयरपोर्ट पे मिलती है। The marginal revenue for the sale of the X box of the white tea is estimated to be this, ठीक है। अब यहाँ पर आपके पास वाइट टी की जो रेवेन्यू फंक्शन है वो ये दे रखा है, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर चले जाते हैं, स्पेस बन जाएगा। अब R X is the revenue in dollars, यहाँ भी डॉलर्स में बोल रहा है तो चलो निकालना तो पड़ेगा ही अब। तो यहाँ पर हमने रेवेन्यू निकाला इसका उसके लिए हम वही करना है, integration करना है आपको इसका। 50 प्लस में 3.5 x e की power minus zero point zero one x square, इसको इंटीग्रेट करना है। अब ये 50 है, ये तो एक अलग फंक्शन है, ठीक है, ये तो एक अलग फंक्शन है, इसको तो आप अलग कर दो। जो ये वाला पार्ट है ना, इसको आप इंटीग्रेट करोगे, आप इसको ऐसे अलग अलग करके लिख दो पहले तो। यहाँ से भी जो 3.5 है इसको बाहर निकाल लो, इसको बाहर निकाल लो कांस्टेंट को। अब आपके पास फंक्शन ये है x और e की power minus zero point zero one x square d x, इसको इंटीग्रेट करना है। अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए जो x square है इसको आप t पुट कर लो, x square के साथ में ये कांस्टेंट टर्म भी है, इसको भी साथ में ले लो। तो हमने क्या करा, पुट करा minus zero point zero one x square को t। तो इससे आगे हमारे पास माइनस टू को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो पॉइंट जीरो टू और d x equals to d t, x भी आएगा minus zero point zero two x, फिर d x equals to d t. तो डी एक्स की वैल्यू आ गई आपके पास डी टी अपॉन में minus zero point zero two x. इसको हम यहाँ पर पुट करेंगे तो जो रेवेन्यू फंक्शन है, यहाँ पर जो फिफ्टी एक्स है इसका तो integration बन गया, यहाँ पर फिफ्टी एक्स बन गया प्लस में थ्री पॉइंट फाइव, और ये बन जाएगा आपके पास x, e की पावर बन गया t और डी एक्स की जगह आ जाएगा डी टी अपॉन में minus zero point zero two x. इस x से x कैंसिल कर दो, ये minus zero point zero two x को बाहर ले आओ तो ये बन जाएगा माइनस थ्री पॉइंट फाइव अपॉन में माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू और अंदर आएगी आपके पास e की पावर t। अब e की पावर t को आप इंटीग्रेट करोगे तो e की पावर t आएगा, यहाँ से ये डेसिमल वेसिमल हटा लो, यहाँ ऊपर ऊपर दो जीरो जाएंगी, नीचे एक जीरो जाएगी, मतलब थ्री फिफ्टी अपॉन में टू बचेगा। ये माइनस दो बार क्यों लगा दिया भाई, प्लस ही आएगा, ये माइनस इधर आ गया तो, तो ये आ जाएगा आपके पास माइनस थ्री फिफ्टी अपॉन में टू, ठीक है। यहाँ ऊपर दो जीरो जाएंगे, नीचे एक जीरो जाएगी, एक जीरो से जीरो कट जाएगी, एक जीरो ऊपर बचेगी, और यहाँ पर इसको इंटीग्रेट करेंगे आ जाएगा e की पावर t प्लस में c। तो अब यहाँ पर आपको फास्ट फंक्शन क्या बन गया, यहाँ पर रेवेन्यू फंक्शन बन गया हमारा फिफ्टी एक्स माइनस, इससे इसको आप कैंसिल करोगे वन सेवेंटी फाइव आ जाएगा, और e की पावर t, t की जगह आप ये पुट कर देंगे e की power minus zero point zero one x square plus में c। तो ये रेवेन्यू फंक्शन है। अब इसमें c की वैल्यू निकालने के लिए बोलता है कि भाई r जीरो है तो, x जीरो है तो रेवेन्यू भी जीरो है, तो यहाँ x को जीरो पुट करोगे तो रेवेन्यू भी जीरो हो जाएगा। If x equals to zero then revenue also zero, तो यहाँ पर पुट करो आप रेवेन्यू फंक्शन में जीरो। अब यहाँ पर पुट करोगे तो देखो ये जीरो हो जाएगा, 175 ई की पावर जीरो आएगी, ई की पावर जीरो तो वन हो जाएगा ना, तो ये हो जाएगा माइनस वन सेवेंटी फाइव ई की पावर जीरो प्लस सी, तो ये वन हो गया, मतलब सी की वैल्यू आ गई one seventy five. That means जो रेवेन्यू फंक्शन है हमारा ये बन गया fifty x minus one seventy five E की power minus zero point zero one x square plus में वन सेवेंटी फाइव। ये आपके पास आ गया रेवेन्यू फंक्शन। ठीक है, अब आगे कहता है कि यहाँ पर सेकंड पार्ट में कि what revenue should be expected from the sale of one thousand box. अगर हम वन थाउजेंड बॉक्स की सेल कर देते तो रेवेन्यू कितना मिलेगा, तो एक्स की जगह पुट कर दो आप वन थाउजेंड, तो रेवेन्यू हमारा कितना बनेगा इसका, तो ये आ जाएगा फिफ्टी इंटू में one thousand minus one seventy five E की power minus zero point zero one, और यहाँ एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का मतलब आ जाएंगी छः जीरो इसमें। अब यहाँ पर छः जीरो आप करोगे तो दो जीरो डेसिमल के बाद दो प्लेस तो यहाँ पर है, तो मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके लिख देता हूँ, यहाँ पर टेन थाउजेंड आ जाएगा, ई की पावर आ जाएगी टेन थाउजेंड और प्लस में प्लस में यहाँ पर था हमारे पास वन सेवेंटी फाइव। अब ये ई की पावर जो टेन थाउजेंड है ना, इसकी वैल्यू आपको मिलनी चाहिए, इस तरह आ जाएगा। अब ये ई की पावर वन, इसकी जो वैल्यू है वो आपको मिलनी चाहिए, अगर मिलेगी तो पुट कर देना, नहीं मिलेगी तो मत करना, ऐसे कैसे ही छोड़ देना। ठीक है, हम बस सिर्फ इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ से आ जाएगा फिफ्टी थाउजेंड और उधर से आपके पास आ जाएगा वन सेवेंटी फाइव, तो fifty thousand one seventy five minus one seventy five E की पावर टेन थाउजेंड, ये आपका रेवेन्यू फंक्शन बनेगा। इसकी वैल्यू होगी क्वेश्चन में तो डाल के फाइनल आंसर हम इसका निकाल देंगे। और इसके साथ ही जो केस स्टडी है, थोड़ा डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं, एक बार आप ये वीडियोस देख लेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे केस स्टडीज़ को हैंडल करना है अगर आपके पास इस तरह की केस स्टडी आ जाए तो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही करते हैं। आई होप आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी और कल का जो एग्ज़ाम है वो देने वाले हैं, आप बहुत अच्छे से एग्ज़ाम देंगे। आप सभी को आपके एग्ज़ाम के लिए ऑल द बेस्ट।